तो आ गए फ्रेंड्स आप लोग, welcome करती हूँ आपका एक नए ब्लॉग में। तो पता मेरे यहाँ तीन चार दिन से लगातार बारिश हुई और जहाँ तक मुझे जानकारी है ये बारिश आप सभी के यहाँ कंटिन्यू हुई होगी, ठीक है। तो उस चक्कर में ना मैंने कपड़े इकट्ठे कर लिए थे, मतलब धुल ही नहीं पाई, बहुत टाइम से सोच रही थी धुलना है बट सूखेंगे ही नहीं तो क्या मतलब हुआ। बट अब एक दो दिन से ही मौसम खुला है, धूप निकलना स्टार्ट हो गई है, तो बहुत सारे कपड़े थे। तो मैं कपड़े खुद तो नहीं धोती हूँ, मशीन में धोती हूँ, क्योंकि मुझे इतना टाइम नहीं रहता यार, मैं परेशान हो जाती हूँ। तो मैंने कहा चलो एक शिफ्ट में मैं अपने कपड़े जो डेली के लोअर वगैरह हैं, बेडशीटें हैं, वो निपटा लूँगी और अगले दिन हस्बैंड जी के कपड़े, जीन्स वगैरह, उनके जीन्स रहते हैं ना तो थोड़ा सा अलग ही डालना पड़ता है मशीन में, तो उनके मैं धो दूँगी। तो आज धूप निकली थी तो मैंने कहा चलो आज कपड़े धो करके इनको सुखा लिया जाए। तो काम करती रहती हूँ साथ में मशीन से अपने कपड़े मतलब अपने आप ही वॉश हो जाते हैं, उसमें क्या है, डाल दो सिस्टम एक बार सेट कर दो तो अपने आप हो जाता है, ठीक है। तो ये मैंने कपड़े धुल लिए हैं और इसको मैं फैला रही हूँ। और मैं इतनी आलसी हूँ कि मैं छत पे नहीं गई कपड़े सुखाने के लिए, जबकि छत पे डालना चाहिए था। मम्मी आएंगी तो पक्का चिल्लाएंगी कि छत पे नहीं जा सकती, इस रक्षा को तो एक नंबर का आलस चढ़ा रहता है। लेकिन मैं नहीं जाने वाली, यहीं कहीं उठा लूँगी आराम से। तो फ्रेंड्स ये जो आप सीन देख रहे हैं ना, ये दो दिन पहले का है जब बारिश हो रही थी, ठीक। क्योंकि पापा अभी दो तीन दिन घर पे ही रुक के गए हैं झांसी से, तो मैंने इकट्ठी क्लिप नहीं बना पाई, कुछ मैं ऐड कर करके आपको ये ब्लॉग बना के दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये है मेरे पापा जो कि मार्केट जा रहे हैं, हाथ में फ्रैक्चर आ गया, मानते नहीं है, झांसी से अभी दो तीन दिन के लिए आए हैं। तो कच्चा प्लास्टर चढ़ा हुआ है, अभी ये कटना है, फिर उसके बाद पक्का जाएगा एक महीने के लिए, ठीक है। फिर भी उनको चैन नहीं पड़ सकता, वो थोड़ा बहुत मूव करते ही रहते हैं हाथों को, मना भी करो तब भी नहीं मानना है। और अभी दो तीन दिन के लिए घर आए हैं और फिर चले जाएंगे, वहीं रहते हैं। समय एक महीना हो गया झांसी में मकान बन रहा है, मैंने आपको बताया था ना। और ये देखिए चिड़ियों को दाना डाल रहे हैं, पापा को चैन नहीं पड़ता, पूरे दिन चिड़ियों को दाना डालते हैं। और जैसे पापा झांसी में रहते हैं तो हम लोग दिन में दो बार डाल देते हैं, मम्मी डाल देती हैं। तो पापा फ़ोन से पूछेंगे दाना डाला या नहीं, तो मम्मी कह देंगी डाल दिया दो बार। पापा दिन भर बहुत सेवा करते हैं पंछियों की। तो वो देखिए दाना डाल रहे हैं। उसके बाद ये एक दिन पहले की शूटिंग है जब बारिश हो रही थी, अब वो छाता सही करवाने जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा नहीं मत लो, इसी को हम सही करवा दे रहे हैं। और बस कल जब बारिश ख़त्म हो जाएगी तो पापा फिर झांसी चले जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे काम रुका हुआ है, वहाँ पे भी बारिश हो रही है, तो पैदल जाएंगे, उनको बाइक चलाते बन नहीं रहा है। और मैंने अलग से पूरी एक क्लिप बनाई थी पापा के साथ, पूरा हाथ हाथ उनका दिखाया था, बट वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गई, पता नहीं कहाँ गई। और अब पापा यहाँ पे है नहीं, झांसी चले गए। तो अब मैं क्या करती, ब्लॉग मुझे बनाना था, आप लोगों को बताना था कि पापा को इतनी सारी चोट आ गई है। तो अब वो देखिए उनको छाता भी बंद करते नहीं बन रहा है एक हाथ से।
तो फ्रेंड्स पापा की ये जो चोट लगी ना, जब पापा को लग गई थी ये चोट तो उन्होंने बताया नहीं था हम लोगों को। मतलब रोज़ बात कर रहे थे झांसी से, रोज़ फ़ोन पे बात हो रही थी, तो बताया नहीं कि हमको चोट लग गई, क्योंकि पता है कि रक्षा परेशान हो जाती बहुत ज़्यादा, क्योंकि मेरा अटैचमेंट पापा से बहुत ज़्यादा रहता है, मैं पापा को बहुत चाहती हूँ, तो इसलिए उन्होंने बताया नहीं। और वीडियो कॉल पे एक दिन तन्वी की बात हुई, डॉक्टर के यहाँ थे, तो बोल दिया कि काम से आए हैं, किसी और के काम से आए हैं, ये नहीं बताया कि उन्हीं को चोट लग गई थी, फ्रैक्चर आ गया। जब वो घर पे आए, बारिश हुई दो तीन दिन, झांसी में काम रुक गया, फिर वो घर पे आए। घर पे आए तो फिर हम लोगों ने देखा कि मतलब आ, पापा को तो हाथ में फ्रैक्चर है, तो हम लोग एकदम से चिल्ला पड़े हम कि क्या हो गया। तो बोले कुछ नहीं, हम गिर पड़े थे। तो हमने कहा बंद करो काम, आप बैठो घर पे। तो बोले बस इसीलिए तो हम बताते नहीं हैं। तो मैं सीधे कहना कि काम बंद करो, वहाँ पे फैला पड़ा सब बर्बाद होगा मटेरियल सब कुछ, ऐसा थोड़ी ना होता काम बंद करो, इसीलिए हम नहीं बता रहे थे तुम्हें। हाँ तो फिर मतलब घर पे ही आके सीधे पता चला कि उनको फ्रैक्चर आ गया है। तो फ्रेंड्स बारिश में ना तीन दिन से मैं कंटिन्यू भीगी हूँ, तो उसी को लेने गई थी, तन्वी को एक दिन मार्केट लेके गई थी, तो मेरी अब तबीयत सही नहीं चल रही है, जुकाम बहुत तेज़ चल रहा है और दवा ले ली है, क्योंकि इतना तेज़ जुकाम था कि काम करने में मन नहीं लग रहा था, और काम मेरा ना हो, वीडियो शूट ना हो तो मेरा तो मूड पूरा ख़राब हो जाता है। तो फिर हस्बैंड जी मेरे लिए दवा लेके आए हैं, पापा झांसी चले गए हैं और कल ही निकल गए थे वो। तो एक्चुअली मैं ना इस ब्लॉग में मैंने थोड़ा सा अलग अलग करके क्लिप दिखाई है, कंटिन्यू नहीं दिखाई है। कुछ बारिश के टाइम की थी, क्योंकि पापा यहाँ रहते नहीं है, फिर वो चले गए तो फिर मेरी बनी नहीं पाई क्लिप, वो डिलीट हो गई थी, तो मैंने आपको दिखा दिया था। तो काफ़ी चोट है, मतलब प्लास्टर चढ़ा हुआ है आधे हाथ में, वो तो शर्ट पहने थे तो दिख नहीं रहा था, तो काफ़ी चोट आ गई थी उनको। बट अब फ़ोन आया, मेरी बात हुई उनसे, तो आज उनका प्लास्टर वो वाला कट गया है, कच्चा वाला, पक्का प्लास्टर चढ़ गया है, और अब वो चार हफ्ते यानी कि एक महीने मान लीजिए रहेगा। और डॉक्टर उनसे थोड़ा सा नाराज़ भी हो रहे थे कि आपने हाथ को मूव क्यों किया, मूव नहीं करना चाहिए था, बिल्कुल स्ट्रेट रखना चाहिए था। प्लास्टर में होता है ना कि मूव नहीं करना चाहिए, बट पापा मानते ही नहीं है, वो फिर मूव करने लगते हैं। एक तो उनकी काम करने की आदत है, कभी वो एक जगह बैठ के तो रह ही नहीं सकते। तो झांसी में भी अभी आप समझ सकते हो घर बन रहा है तो कितना काम होता होगा, कहीं ये सामान लाना, कहीं वो लाना। तो पापा एक लोगों को अपने साथ रखे हुए हैं वहीं पे, मतलब मामा लगते हैं मेरे रिश्ते में, तो उनको अपने साथ वहीं पे रखे हैं रूम पर, जो फ्लैट लिए हैं किराए से भी रेंट पे, तो वहीं पे अपना आ, मतलब बनवा रहे हैं, तो वो लोग हेल्प हेल्प कर देते हैं। तो बस अब पाँच छः दिन का काम और बचा, समरसेबल भी लग गया है, थोड़ा बहुत फाटक जो बड़े वाले दरवाजे होते हैं ना लोहे का, वो रह गया है लगने को, तो वो लग जाएगा तो फिर पापा घर आ जाएंगे। तो अब क्या होगा, मतलब एक प्लॉट कंप्लीट हो गया, जितना बनवाना था उतना बनवा दिया। अब उसके बाद दूसरे वाले घर में देखते हैं कब नंबर लगता है, जब मेरा विचार बनेगा, पापा का बनेगा, सबका बनेगा, मतलब क्योंकि इतना आसान नहीं है दूसरे शहर में मकान बनवाना। उस शहर में तो आसान है, लेकिन दूसरे में अकेले रहना, और फिर सारी व्यवस्थाएं देखनी पड़ती है, आप लोग समझ सकते हो कितनी दिक्कत होती है। तो फिर देखते हैं महीने दो महीने में वहाँ का भी नंबर लगेगा तो वो मकान स्टार्ट हो जाएगा और करीब डेढ़ दो साल लग जाएगा आराम से उसको बनते बनते। तो बस एक छोटा सा ब्लॉग था तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं और कि पापा को चोट लग गई है, काफ़ी ज़्यादा लग गई थी। तो I hope आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।